तो जो जो प्रदानमंत्री जो भी भाष्ण देते हैं एक-एक इसू पर इसू बेस्डब रेबर्टल दे रहे है तो जिस तरह से उनोंने मीट मचली की बात किया जिस तरह से और चाहरा आप से जादा बढ़ चुकी है इसके बारे में क्या जवाब है इनका ग़ां झीघाब डे नहीं पारे हैं कुछ किया नहीं है इन चीजों बन रहे हैं कौन कहा रहा है प्रदानमंत्री जो पूछ है जनता क्या कहती है आप मैं आपको क्या पब्लिक मूड का अगर आपने तमाम रहे लिया कि है मुझे तो पब्लिक का मूड लगता है कि उप चुके हैं और परिवर्तन चाहते हैं, क्योंकि जनता भी यह सब नहीं सुनना चाहती है, जनता चाहती है कि अपने जो समस्याइं हैं, उनका समाधान हो, और दस साल हो गए है, बेरोजगारी बढ़ रही है, महंगाई बढ़ रह है, और चाहिए जो भी जिस तरह से कमाने की कोशिश कर रहा है, चाहिए खेती में, चाहिए कुछ भी हो, वो पूरा कर नहीं पा रहा है, तो मुश्किलें बहुत बढ़ चुकी हैं, और लोग अब यह नहीं चाहते कि उनको इधर उधर की बाते हम बताएं, और उनका ध्या कि अगती है, तो परिस्थितियां तो एकदम अलग है ना, परिस्थितियां यह है कि जितने भी आपने वादे किये, उनको आपने पूरा नहीं किया, हाँ, एवेंट खूब हुए, जी ट्वेंटी हुआ, यह हुआ, इस आप को नहीं था, तुमाम प्रधान मंतरियों ने, राष्रपतियों ने कहा कि मोधी जी बहुत पहन कहान है ये सब जीवन में परिवर्तानाया कि नहीं आया जवाब हमेशा वहीं है खास तोर से जब आप देखियों तब उन पर्सनल अटाइक में बहुत ज्यादा होते हैं और वो लगातार आगे बढ़ते हैं इन चीजों पर ध्यान नहीं देते हैं इसके पीछे आपको क्या लगता है क्या रननीती किसकी रननीती नहीं है देखिए एक स्वभाव होता है कुछ इंसान अपना ध्यान जो है अपने काम पर रखते हैं और कुछ बातों पर रखते हैं कुछ दिखावे पर रखते हैं किसी की असली श्रद्धा होती है किसी की नकली श्रद्धा होती है अब भाईया की श्रद्धा असली है इस देश के लिए इस देश की जनता के लिए भाईया का ध्यान अपने काम पर रहता है औ और उनको बिल्कुल कोई परवानेगे कि कोई उसके बारे, उनके बारे में क्या कहे, क्या नहीं कहें, बहुत साल हो गये, अब तो जनता भी पहचान रही है कि जितनी चीजें उन्होंने कही है, सब गलत थी, सब इतने बड़े जूट थे, जाए उनकी पढ़ाई के बारे में एक 봤 उनके बारे में इतने बडए जोटते अब तो खुद देख रही है तो यह चीजें के साथ सब सचाई आगे आजाती है यहीं हमारे धर्म की परंपरा है हमारे देश की परमपरा है हमारी पुरानी समाजिक परमपरा है कि जो सत्य है उसी का जीत होती है पूरे कॉंग्रेस के लोग भी और देश के लोग जानना चाहते हैं हमेठी राइवरीली से चुनाव लेंगे क्या आप लुगा तो प्रियंका गांधी जी थी कह रही थी कि प्रधानमंत्री ने जितने भी वादे किये हैं अब तक उन में से कोई वादा पूरा नहीं किया और ये देश की जनता आप जानगे राहूल गांधी पर जो परसनल अटेक होते हैं उसको लेकर के भी प्रियंका गांधी ने ये बा राहूल गान्धी के हेलिकॉप्टर की तलाशी लिए उस पर भी उनका कहना था कि यह जो तलाशी हुई है यह पहली बार नहीं हुई है और क्या प्रधानमंत्री की भी तलाशी होती है क्या एलेक्शन कमिंस्टन इस तरह की बात करता यह भी प्रियंका गांधि ने कहा है तो प्रियंका गांधी का राजस्थान का दवरा है उसमें प्रधान मंत्री पर बीजेपी पर जम कर हमला बोला है।